हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Pardesi Flight पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं कि 28 दिन के बाद आप कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोज कैसे ले सकते हैं, उसका क्या तरीका है, कहां पर आपको एप्लीकेशन देना होगा, एप्लीकेशन में क्या लिखना होगा, एप्लीकेशन के साथ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे, क्योंकि अभी विदेश यात्रा के लिए कोविशील्ड को ही मान्यता मिली हुई है। जो लोग विदेशों में पढ़ते हैं या वहाँ पे काम करते हैं या और सिलसिले में विदेश की यात्रा करने वाले हैं, उनके लिए कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोज लगना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके बगैर आप वैक्सीनेटेड नहीं माने जाएंगे। तो 28 दिन के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दूसरी डोज लगाने का आदेश दिया है, लेकिन अभी कई सारे जगहों पर नहीं लग पा रही है दूसरी डोज। तो उसका तरीका क्या है, किस तरीके से आप दूसरी डोज लगवा सकते हैं, वो मैं पूरा डिटेल्स आपको बताऊंगा। तो इसलिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे आपको पूरी तरीके से समझ में आए कि किस तरीके से 28 दिन के बाद आप कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोज लगवा सकते हैं। तो दोस्तों, जो भी लोग सऊदी अरब, कुवैत, कतर, बहरीन, दुबई, ओमान या और देशों में यात्रा करने वाले हैं आने वाले दिनों में, उनको दूसरी डोज लगवाने के लिए सबसे पहले एक एप्लीकेशन लिखना होगा सीएमओ के नाम से, यानी जो चीफ मेडिकल ऑफिसर होता है, जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी होता है आपके जिले में, उनको आपको एप्लीकेशन लिखना है। एप्लीकेशन में क्या लिखना है वो मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि मैंने आज ही एप्लीकेशन लिखा है अपने एक मित्र का, अपने एक दोस्त का, उन्होंने दूसरी डोज आज लगवाई है। सबसे पहले जो आप एप्लीकेशन में लिखेंगे, जैसे आ, और एप्लीकेशन होते हैं वैसे ये भी एप्लीकेशन होगा, आपको लिखना है। देख लीजिए आप एप्लीकेशन अपने स्क्रीन पे, जिसमें लिखना है सेवा में श्रीमान मुख्य चिकित्सा अधिकारी महोदय, आपका जो भी जिला होगा, मेरा जनपद श्रावस्ती है तो मैंने श्रावस्ती जिला लिखा है। उसके बाद आप विषय डाल देंगे, सब्जेक्ट डाल देंगे, उसमें लिखेंगे कोविशील्ड की दूसरी डोज लगाने के संबंध में। उसके बाद नीचे लिखेंगे महोदय निवेदन है कि प्रार्थी, आपका जो भी नाम होगा तो आप नाम डाल दीजिएगा। जैसे इसमें लिखा है मैंने कि निवेदन है कि प्रार्थी अतीक खान सन ऑफ मतीन खान। उसके बाद आप जहां के भी निवासी हैं वो एड्रेस आप डाल दीजिएगा। फिर लिखेगा कि प्रार्थी सऊदी अरब में काम करता है। अगर आप दुबई में काम करते हैं या फिर कुवैत में काम करते हैं तो जिस भी देश में काम करते हैं उस देश का नाम डाल दीजिएगा। प्रार्थी सऊदी अरब में काम करता है और इस समय वापस इंडिया छुट्टी पर आया हुआ है, तो आप लिख देंगे इस तरीके से कि वापस आप छुट्टी पर आए हुए हैं। प्रार्थी दोबारा सऊदी अरब जाना चाहता है और प्रार्थी का वीजा इसी महीने की 31 जुलाई तक है। आपका वीजा जब भी हो, जब भी आपका वीजा एक्सपायर हो रहा है, जब भी आपका छुट्टी पेपर एक्सपायर हो रहा है, वैलिडिटी उसकी जब भी खत्म हो रही है, वो तारीख आप डाल देंगे कि इतने तारीख को हमारा वीजा खत्म हो रहा है। तो प्रार्थी को कोविशील्ड वैक्सीन की पहली डोज आपको जितनी भी तारीख में लगी हो, जैसे इनको 17 मई को लगी थी तो मैंने 17 मई लिख दिया कि प्रार्थी को कोविशील्ड वैक्सीन की पहली डोज 17 मई को लग चुकी है। अतः महोदय से निवेदन है कि प्रार्थी को दूसरी डोज लगवाने की कृपा करें, जिससे सऊदी अरब आसानी से जा सके। यानी आपको बहुत लंबा चौड़ा नहीं लिखना है कि बहुत लंबा चौड़ा या बहुत बढ़ाकर या और कई सारी चीजें सम्मिलित करनी है, कुछ भी नहीं लिखना है।
चार लाइन का एप्लीकेशन है, आप सऊदी अरब में काम करते हैं, आप जहाँ के निवासी हैं वो डाल दीजिए, आप सऊदी अरब से इंडिया छुट्टी पर आए हुए हैं, दोबारा जाना चाहते हैं, आपका वीज़ा इतने समय तक है, इसलिए दूसरी डोज लगवाने की कृपा करें जिससे आप आसानी से सऊदी अरब की यात्रा कर सके या कुवैत की या दुबई की या जहां भी आप काम करते हैं। इस तरीके से आप एप्लीकेशन लिख दीजिए। नीचे एप्लीकेशन के आप अपना डिटेल लिख दीजिए, अपना नाम, अपना पता और इसके साथ में मोबाइल नंबर और तारीख डाल दीजिए और एप्लीकेशन पर ही आप अपना पासपोर्ट नंबर दिखा दीजिए। तो ये एक पूरा एप्लीकेशन है जो मैंने लिखा हुआ था अपने एक दोस्त के लिए, उनको आज ही दूसरी डोज लगी है। आप देख सकते हैं पासपोर्ट नंबर मैंने जहां लिखा हुआ था ठीक उसके नीचे सेमो ने इसको अप्रूव किया है, उन्होंने डेट भी डाली है, इसकी तारीख भी डाली है, इसको अप्रूव कर दिया है उन्होंने। और ये अप्रूव करने के बाद वैक्सीन मेरे दोस्त को लग चुकी है। हाँ, एप्लीकेशन में आपको ध्यान में रखना है कि एप्लीकेशन में क्या-क्या चीज़ें आपको सम्मिलित करनी है, यानी कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करने हैं। इसके साथ में आप पासपोर्ट की फोटो कॉपी लगा दीजिएगा और उसके नीचे आपका जो छुट्टी पेपर है यानी एग्जिट री एंट्री पेपर है वो लगा दीजिएगा। और उसके ठीक नीचे जो आपके वैक्सीन है, जो वैक्सीन आपको फर्स्ट डोज लगी थी कोविशील्ड की, उसकी जो आपके पास रसीद है या इसके अलावा उसका जो सर्टिफिकेट है वो सर्टिफिकेट आप एप्लीकेशन के नीचे लगा दीजिएगा।
तो इस तरीके से आप अपने एप्लीकेशन के साथ में पासपोर्ट की फोटोकॉपी, छुट्टी पेपर की फोटोकॉपी और जो कोविशील्ड वैक्सीन की पहली डोज आपको लगी है उसकी रसीद या उसके सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी आप लगा देंगे और सेमो से अप्रूव कराएंगे। फिर आपको कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोज 28 दिन के बाद लग जाएगी। इस तरीके से आप 28 दिन के बाद कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोज लगवा सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों मैंने जितनी चीज़ें बताई हैं आपको समझ में आई होंगी। फिर भी अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो आप बेझिझक मुझसे पूछ सकते हैं, कोशिश की जाएगी कि आपके उन सवालों के जवाब दिए जाएं। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना है, मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। अलविदा।